नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं coffee with Sumeet Jain and a special guest Abhishek Tiwari ji. Sir, सबसे पहले आप अयोध्या जी से अभी अभी आए हैं, जय श्री राम।
जय श्री राम। आपके सभी दर्शकों को प्रणाम, नमस्कार, जय श्री राम।
क्या जय श्री राम। सर एक चीज बताइए, modi जी ने एक नारा दिया है इस बार और एक ऐसे नेशनल एंथम बन गया हो, ab Ki Baar 400 Paar. आप तीन फेजेस हो गए हैं, चौथा आने वाला है एक दो दिनों में। क्या लगता है आपको ये सिर्फ एक चुनावी षड्यंत्र है, गाना है, या वाकई में आपको ग्राउंड के ऊपर, क्योंकि आप ग्राउंड पे रहते हैं, लोगों से बात करते हैं, क्या लगता है आपको 400 पार हो जाएगा इस बार?
नहीं, 400 पार नहीं होगा। देखिए, राजनीति में आपको चुनाव लड़ने के टाइम में इस प्रकार के नैरेटिव की आवश्यकता होती है। दो चीजें हुई हैं इस नारे के वजह से। अपोजिशन जो कि BJP को 272 के नीचे रखना चाहता था, उनका ऑल ऑफ सडन ये बदल गया, नैरेटिव बदल गया कि बोला अरे सवाल ही नहीं है कि BJP जो है वो 400 हो जाएगी, पॉसिबल ही नहीं है, इम्पॉसिबल है। 300 हो सकती है, 350 हो सकती है, 320 हो सकती है। सो व्हाट हैपेंड साइकोलॉजिकली, जो उनका भी इवन वोटर था वो ठीक चुनाव के पहले तक काफी सेटल डाउन हो गया कि ठीक है modi आ रहे हैं, हम नहीं जीत रहे, हमारे लीडरशिप के अंदर ही वो कॉन्फिडेंस नहीं है। पहली चीज ये हुई। लेकिन चुनाव हर बार फ्रेम बाय फ्रेम बदलता है। पहले फेज में इसका रिपरकशन भी हुआ, BJP के भी वोटर ने मान लिया कि BJP तो जीत ही रही है। तो फर्स्ट फेज में जो आप लो वोटिंग टर्नआउट देख रहे हैं वो कम होने का एक वो कारण भी था। इसी वजह से BJP अब आप सोशल मीडिया तो बात कर रही है, पर BJP के बड़े नेता 400 पार की जगह पे वो पुश कर रहे हैं कि जाइए वोट कीजिए। एकदम से ग्राउंड पर कार्यकर्ता जगे, उनको जगाया गया सेकेंड फेज से ही। और सेकेंड फेज में ही narendra modi ने पूरे कैंपेन की कमान अपने हाथ में थाम ली, बोला चलो इनसे नहीं होना है, एक बार फिर से मुझे ही सब कुछ करना पड़ेगा। So he lifted whole campaign. और उसके बाद आप देखेंगे कि किस प्रकार से विपक्ष घिरा हुआ है, विपक्ष कंफ्यूज है, भ्रमित है। और विपक्ष के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि वो सिर्फ मुंह से कह रहा है यूनाइट है, धरातल पर बिल्कुल भी यूनाइट नहीं है।
नहीं अभिषेक जी, आपने जो बोला कि जो ऑपोजिशन है वो यूनाइटेड नहीं है, अगर हम इंडिविजुअल लेवल पर भी बात कर लें उनकी, तो एग्जिस्टेंट दिखते भी नहीं है। इंडिविजुअल लेवल पर भी ग्राउंड के ऊपर कार्यकर्ता नहीं है, ग्राउंड के ऊपर कोई प्रेजेंस नहीं है, कोई रैलीज नहीं है। भाई दो रैलीज करते हैं तो पीठ में दर्द शुरू हो जाता है। modi जी दिन में चार चार रैलीज कर रहे हैं, इतना फर्क है भाई नौजवानों में और सो जो है बचे हुए इतना फ़र्क है कि आज मुकाबला ही कर नहीं पा रहे। लेकिन आपको लगता है कि ये चुनाव है, ये उस स्टेज पर पहुँच गया है जहाँ महाभारत की आखिरी जो लड़ाई थी या आखिरी दिन थे, उसपे जैसे षड्यंत्र रचे जा रहे थे दोनों तरफ से, ये चुनाव कहीं और पहुँचना शुरू हो गया?
देखिए, मैं बहुत इस चुनाव को लेकर के ग्राउंड पर जाता हूं तो शाम को जब लौटता हूं तो बहुत रिलैक्स होते हैं मेरे पास। मैं जब डेटा लेके लौटता हूं और देखता हूं तो बहुत रिलैक्स होता हूं। देखिए, आपको एक इंटरेस्टिंग आंकड़ा बताता हूं सुमित जी। When every channel was saying that uh, BJP is losing Madhya Pradesh assembly election, हमने 130 का मार्क्स दिया था। वो मैं मिनिमम लेवल चलता हूं क्योंकि अंडर करंट में मैक्सिमम लेवल प्रेडिक्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन ये जरूर दिख जाता है कि इतना तो एक पार्टी जीत रही है। सो वी सेड कि शिवराज सिंह चौहान नहीं हार रहे हैं और इतना तो BJP जीत रही है। उसके लॉजिकल कारण थे सर। एक सौ सड़सठ, वन सिक्सटी सेवन सभाएं शिवराज सिंह चौहान ने की थी और पिचासी के आसपास सभाएं कमलनाथ ने की थी। अब देखिए उसका इंपैक्ट कितना होता है। आपका ग्राउंड पर जितना कनेक्शन होता है, आप वो सारे कार्ड खेल सकते हैं। सिंपैथी का कार्ड हो सकता है, लाभार्थी कार्ड हो सकता है, राम मंदिर का कार्ड हो सकता है, नेशनलिज्म का कार्ड, कार्ड हो सकता है। अब मैं आपको बिहार के संदर्भ में, चूंकि मैं बिहार में बहुत अधिक ट्रैवल करता हूं, बिहार से हूं, तो वो एक मेरे पास लग्जरी है कि बिहार से लेकर के यूपी तक मेरे लिए थोड़ा इजी रहता है। मैं व्यक्तिगत रूप से अधिक ट्रैवल कर पाता हूं, बाकी जगहों के लिए मुझे अपनी टीम भेजनी पड़ती है। सुमित जी, आपको मैं एक उदाहरण देता हूं बिहार से। तेजस्वी यादव एक रैली कर रहे हैं, दो रैली कर रहे हैं मान लीजिए, किंतु आप अगेंस्ट में देखिए नीतीश कुमार हैं, अमित शाह हैं, योगी आदित्यनाथ हैं, चिराग पासवान हैं, और इन सब सम्राट चौधरी है, और इन सब के बाद हैवीवेट अकेले narendra modi हैं। सो ग्राउंड पर जो कनेक्शन है एनडीए का वर्सेस इंडिया अलायंस का, अभी तक rahul gandhi की एक भी रैली नहीं हुई है बिहार में, वो कनेक्शन कैसे एस्टैब्लिश होगा? आप कनेक्ट ही नहीं कर पा रहे हैं। यही हाल उत्तर प्रदेश में भी है। वो फर्जी कुछ यूट्यूब चैनल भले वो कह दें कि BJP 50 के नीचे आ रही है, but let me tell you Sumit ji, 64 lok sabha constituency ऐसी जहां पर कोई फाइट ही नहीं है। BJP 64 मिनिमम वो आराम से जीत रही है। अब बचे हुए, मैं मेरी बुरी बात समझ लीजिए, 64 पर बिल्कुल फाइट नहीं है, BJP वो आराम से जीत रही है।
यूपी में?
बचे हुए 16 के 16 सीट पर BJP फाइट कर रही है उनके साथ, वो एक सीट पर दावा नहीं कर सकते ताल ठोक के कि मैं जीत रहा हूं। उस 16 सीट पर रेशियो क्या होगा मैं आपको बताता हूं। जब इस प्रकार का अंडर करंट होता है तो उसपे रिजल्ट आता है 60 टू 75% उस पार्टी के फेवर में जो सत्ता में दोनों तरफ होती है। ये इसका कारण बहुत सारे इसके आ, कारण हो सकते हैं, जैसे कि एक तो प्रशासन का स्तर होता है, आ, गिरा हुआ मनोबल होता है, प्लस वोटर जो लास्ट मोमेंट में 3 से 4% का फ्लेक्सिबल वोटर है होता है, वो कहता है यार इनको जिताने का फायदा तो है नहीं, ना तो ये सत्ता में आएंगे ना फिर ये विधानसभा में है, और सरकार कम से कम बने तो अपना सांसद बने उस पार्टी का जो कम से कम जीते हुए दल की तरफ रहता कि कुछ काम हो पाए। ये मुद्दे भी होते हैं जिसको ये यूट्यूबर की श्रेणी या फिर जो चीनी मीडिया आप जिनको कहते हैं या जो भी, वो इसको काउंटर ही नहीं करती। वो सिर्फ एक चीज को लेकर के पूरे इसमें अगर आप देखेंगे तो कैंपेन कर रहे हैं, democracy बचाना है। अरे भाई साहब, बिहार में वैशाली की धरती से मैं हूं, यहां democracy की पटकथा यहीं से शुरू होती है पूरी दुनिया की। इससे प्राचीनतम democracy कहीं नहीं है। आप वहां की democracy खत्म कर देगी कोई भी पार्टी एक्स वाई जेड। आप जाइए वैशाली में, लोगों को जब बोलते हैं ये लोग सुमित जी की democracy खत्म होगी, इतनी गालियां पड़ती हैं इन लोगों को कैमरे पर कि मैं वो दिखा नहीं सकता ground report में, ना ट्विटर पर ना यूट्यूब पर। ये मूर्खता की पराकाष्ठा है, क्योंकि आप एक लाला लैंड में जी रहे हैं और आपको लगता है कि ऐसा कर देने से चुनाव बदल जाएगा। ऐसा होता ही नहीं है सुमित जी। आपको चुनाव बदलने के लिए बेटर प्रोडक्ट रखने पड़ेंगे, बेटर कैंपेन करना पड़ेगा। इनका कैंपेन क्या होता है, हम मुसलमानों को आरक्षण दे देंगे ओबीसी के अंदर, कट डाउन, बाकी ओबीसी नाराज हो गया, जाइए अब आप। उसके बाद इनका क्या होता है, सैम पित्रोदा जैसे लोग आएंगे एक्स वाई जेड और ऐसी ऐसी बातें कर देंगे, एंड फ्रॉम नोवेयर modi उसको एक नो बॉल होता है जो कि फुल टॉस भी होता है, उस पर फ्री हिट लगाते हैं और पूरा कैंपेन का नैरेटिव बदल जाता है। उसके बाद congress 400 रोकने की जगह 325 रोकने की जगह पूरे अगले 5 दिन डिफेंड कर दिए कि नहीं नहीं हमने पित्रोदा को हटा दिया है भाई, हमारा उनसे कोई रिलेशन नहीं है। तो पब्लिक ऐसे नहीं देखती ना, पब्लिक तो ये देख रही है ना कि यार ठीक है आपने पित्रोदा को हराया, लेकिन यही सैम पित्रोदा आपका गुरु है, आध्यात्मिक गुरु है, जो कि आपके लंदन में, आपके यूएस में शोज कराता है। सो बेसिकली congress एक ऐसे क्राइसिस से गुजर रही है जिसका कोई नियर बाई मुझे सॉल्यूशन नजर नहीं आता। और मेरे पास सॉल्यूशन है, लेकिन congress कभी मानेगी नहीं, क्योंकि देखिए वामपंथी ऐसे होते हैं ना, वो पैरासाइट हैं, वो पहले जिस घर में जाएंगे उस घर को समाप्त करके ही फिर अगले घर में जाते हैं। तो इन्होंने बंगाल में पहले जो किया, त्रिपुरा में किया, उसके बाद आपने देखा एनडीटीवी, जेएनयू, और अब congress में ये समाहित हो चुके हैं। तो congress जब तक ये पूरी तरह से congress को बर्बाद नहीं कर देंगे तब तक अगला आशियाना ये ढूंढेंगे नहीं। जी।
अभिषेक जी बताइए, आप जैसे बिहार से आते हैं, हमने हमेशा देखा है कि बिहार हो, यूपी हो, वहाँ पे जाति का जो स्यापा है, ये हमेशा ही रहा है जातिवाद और इसी को बढ़ावा देने के लिए congress ने, ऑपोजिशन ने ये एक नया सा फॉर्मूला निकाल दिया, जितनी जाति उतना हक, उसके बाद रीडिस्ट्रीब्यूशन। बेशक वो सैम पित्रोदा था, मैं तो उसको पित्रोदा बोलता नहीं हूँ, मैं तो पितृदोष बोलता हूँ उसको, सैम पितृदोष था। अब ये सारे जो लोग हैं, इनके जो सारे फॉर्मूले, आपको लगता नहीं है कि यूपी हो, बिहार हो, यहाँ पर समीकरण चेंज हो सकता है? BJP का इतना काम किया हुआ 10 सालों का ट्रैक रिकॉर्ड है, उसके बाद भी फर्क पड़ेगा?
नहीं पड़ेगा, उसका कारण है सर। देखिए हम जब री मंडल कमीशन का थॉट प्रोसेस, ये सड़ा गला सोच है, क्यों? देखिए एक समय था जब मंडल आंदोलन में सभी पिछड़ी जातियां, दलित शोषित जा, जातियां शामिल थी, क्योंकि वास्तव में अगर आप नाइन्टीज में, चूंकि मैं वहां उस जनरेशन का हूं तो मैं इस बात को समझता हूं कि नहीं, कहीं ना कहीं समाज में कमी थी, उनको उनका अधिकार बहुत जगह पे बहुत गरीबी थी, नहीं मिल पाता था। प्लस जो बड़ी बात थी कि उनका इंडिविजुअल लीडरशिप नहीं होता था। लालू प्रसाद यादव के पीछे सब आंख बंद करके चल रहे। अब ऐसा नहीं है। लालू प्रसाद यादव पासवान समुदाय के लीडर नहीं है, वो चिराग पासवान ही है, वो रामविलास पासवान थे। लवकुश समीकरण के लीडर जो है वो नीतीश कुमार ही हैं, नीतीश कुमार ही थे। आने वाले समय में जो उत्तराधिकारी होगा वही होगा, इस बात को समझने की आवश्यकता है। तो बिहार और यूपी में अगर आप टेक्निकली देखें, मैं हमेशा कहता हूं कि BJP एक लेयर की राजनीति करती है जिसमें राष्ट्रवाद भी होता है, धार्मिक मुद्दे भी होते हैं, फिर उसके बाद लाभार्थी भी होते हैं। उसके अलावे BJP भी जातीय समीकरण को साधने में इनसे अधिक एक्सपर्ट हो गई है। कट डाउन यूपी में क्या है, okay, OBC Yadav minus BJP के साथ चले आएंगे, जिसमें पटेल भी है, शाक्य भी हैं, आप देखिए जो बड़े राजभर है, इसके अलावा अनुप्रिया पटेल के साथ जैसे मैंने बता, बताया अलायंस है, इसके अलावा निषाद पार्टी के साथ अलायंस है। तो अगर आप देखेंगे तो BJP भी समीकरणों को साध रही है। ये ना भूले कि मौर्य, केशव प्रसाद मौर्य स्वयं डिप्टी सीएम है, उससे उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े सीएम है। उसी प्रकार से आप बिहार में आइए, लवकुश समीकरण के नेता नीतीश कुमार हैं, चिराग पासवान पासवान समुदाय के और दलित समुदाय के इस वक्त बिहार के सबसे बड़े नेता हैं। इसी प्रकार से जीतन राम मांझी, उनका वोट बैंक जो दलितों का है वो भी साध रही है। उपेंद्र कुशवाहा, कुशवाहा वोट बैंक के वो भी उसी प्रकार से हैं। तो BJP भी उसी फील्ड में खेल रही है, पर क्या है उनके पास बेटर बैट्समैन है और वो सामने वाला जो एक थका मारा बैट्समैन है जिसके थॉट प्रोसेस में कुछ आगे नहीं है, उसके ऊपर स्वयं modi जी का खुद का ओबीसी का होना ठप्पा देता है।
हुँ।
प्लस दलित politics आप देखिए किस प्रकार से BJP भी खेलती है। आप देखिए कि विष्णुदेव साय को छत्तीसगढ़ में सीएम बनाया, उसी प्रकार से अगर आप देखें तो द्रौपदी मुर्मू जी को जिस प्रकार से प्रेसिडेंट के लिए नॉमिनेट करना, और यही नहीं सैम पित्रोदा के बयान के बाद वो कहना कि आप किसी के टैलेंट को ऐसे जस्ट जज करते हैं क्या, आप मेरा अपमान कर सकते हैं, महामहिम का आप कैसे अपमान कर सकते हैं।
हुँ।
सो सडनली क्या होता है, छत्तीसगढ़ का इलेक्शन पूरा एकदम बदल जाता है। मार्क माय वर्ड, छत्तीसगढ़ में जब हमने और जेवीसी श्रीराम सर ने कहा था कि BJP की सत्ता में वापसी हो रही थी, इस बार मैं फिर कह रहा हूं कि संभवतः छत्तीसगढ़ में BJP स्वीप कर जाएगी, एक सीट congress को नसीब होने की स्थिति में नहीं है। सो BJP अकेले 400 नहीं जाएगी, एनडीए 400 संभवतः ना जाए, लेकिन मुझे कोई डाउट नहीं है कि 370, 80, 90 हो भी सकता है। और अब बड़ी बात जो आपका पहला प्रश्न था, 400 पार करेगा कि नहीं। देखिए भाई, modi जी के पास प्लान होता है, विजन होता है, और मेरी टीम उतनी बड़ी नहीं है, लेकिन मैं एक मोमेंटम तो देख सकता हूं। क्या पता क्लोज मार्जिन में 20-25 ऐसी सीटें भी निकल जाए जिसे मैं सोच रहा हूं कि संभवतः कुछ वोट से वो BJP हार जाएगी। जैसे यूपी में बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि मुरादाबाद संभवतः BJP भी जीत सकती है, लेकिन मेरा मानना है कि मुरादाबाद में BJP के हार के चांसेस अधिक है कंपैरेटिवली रामपुर से भी अधिक, क्योंकि मुरादाबाद में अगर एससी एसटी हसन चुनाव लड़े होते तब तो BJP के पास पोलराइजेशन का चांस था, लेकिन एक हिंदू कैंडिडेट जो समाजवादी पार्टी ने दिया उसके वजह से परिणाम ये हुआ कि एसटी हसन के साथ साथ जो मुस्लिम वोट बैंक है वो तो ऑब्वियस सी बात है समाजवादी पार्टी को ही वोट देना था, लेकिन हिंदू वोट बैंक भी थोड़ा बटा, इस वजह से वो मैं टफ सीट BJP के लिए मान रहा हूं।
हुँ।
उसी प्रकार से रामपुर में कम वोटिंग हुई है, किंतु फिर भी मुसलमान इस बार जहां भी मैं जाता हूं रिजिड है BJP को हरा देने के लिए। हालांकि वो रिजिड तो पिछले दो टर्म से भी है, किंतु जिन लोकसभा क्षेत्र में उनकी डेमोग्राफी ही आ, पूरे लोकसभा का चुनाव का निर्णय कर जाती है, वहां पर बदलना थोड़ा सा मुश्किल होता है परंपरागत रूप से। उसी में एक सीट, उसी में एक सीट ये भी है।
I agree with you.
जी
सर एक चीज़ और बताइए मुझे, जैसे अभी आपने देखा कि कल सुप्रीम कोर्ट में केजरीवाल को इंटरिम बेल दे दी गई। आपको लगता है कि इसका अगले 20 दिनों में समीकरण चेंज होगा? सियासत जो है या रैलीज़ हैं, उसमें फ़र्क पड़ेगा? कुछ और नए पन्ने जुड़ने शुरू हो जाएँगे modi जी की स्पीच में?
हाँ, वैसे बात है, modi जी की स्पीच में तो कुछ नए पन्ने जुड़ेंगे और हम देखेंगे आने वाले समय में सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट और इसको लेकर के भी एक कटाक्ष जरूर आएगा और संभवतः वो बिहार के पटना के रोड शो के बाद ही शुरू हो जाएगा। आ, आपने पूछा कि क्या प्रभाव होगा आम आदमी पार्टी के आ, चीफ केजरीवाल के निकलने की वजह से। देखिए, दिल्ली में तो कोई विशेष प्रभाव पड़ना नहीं है, वो साथ की साथ लोकसभा सीट BJP जीतेगी क्योंकि मार्जिन ही पांच पचास परसेंट के ऊपर का है, तो आप कुछ नहीं कर सकते, वो वो वोट शेयर ही उतना अधिक है। किंतु पंजाब में अवश्य पड़ेगा। पंजाब में जो सीटें फंसी हुई थी BJP के लिए, वो भी गोल्डन सीटें हो गई। जालंधर, लुधियाना, पटियाला, अमृतसर। पंजाब में मैंने एक शो भी किया था सुमित जी कुछ दिन पहले कि पंजाब में BJP चौंका सकती है पॉलिटिकल पंडित को। आम आदमी पार्टी के एंट्री के बाद तो श्योर शॉट चौंकाएगी, क्योंकि केजरीवाल ऑब्वियस सी बात है अपनी पार्टी के लिए चुनाव प्रचार प्रसार करेंगे वहां पर। ऐसा तो नहीं कहेंगे कि तेरह में से किसी सीट पे ये congress ही मेरे विरोध में खड़ा है, इसको वोट कर दो। ऑब्वियस सी बात है। सो congress के लिए ज्यादा बुरा हुआ।
ट्रू।
आप उस पन्ने में देखेंगे आने वाले समय में कुछ लोग कह रहे हैं कि हरियाणा में खेल बदल जाएगा। भाई साहब 0.4 परसेंट वोट शेयर अगर आम आदमी पार्टी का, मुझे बताइए, हिसार के लोकसभा सीट पे जुड़ भी जाएगा या कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट पे जुड़ भी जाता है, तो आप कौन सा तीर मार लेंगे? भाई साहब मार्जिन साढ़े तीन लाख का है। 0.4 परसेंट अगर आप वोट ऐड करा ही लेते हैं आम आदमी पार्टी के। And why I am saying this, क्योंकि सर मुस्लिम 100 प्रतिशत ही मतदान कर सकता है किसी के विपक्ष में, 200 परसेंट तो नहीं कर सकता ना, अपनी पॉपुलेशन के बराबर ही कर सकता है।
हम्म।
तो पहला मिथ तो मैं ये तोड़ दूं कि 2019 में भी BJP को वोट मिला था मुसलमानों का। उत्तर प्रदेश और बिहार में तो कतई नहीं मिला था, राजस्थान में कतई नहीं मिला था, मध्य प्रदेश में बिल्कुल नहीं मिला था। हालांकि मध्य प्रदेश और राजस्थान में उनका उतना है भी नहीं, पर जितना भी है, कहने का तात्पर्य यह है कि सर टू प्लस टू राजनीति में फोर नहीं होते। हमने एम सबसे बढ़िया उदाहरण मैं आपको देता हूं उत्तर प्रदेश का 2019 का। मायावती का वोट 13 परसेंट सिर्फ जाटों का है और यूपी में 10 परसेंट यादव हैं, तीन से चार आप कह लीजिए जाट, और इसके अलावे मुसलमान 19 परसेंट। लेकिन जब वोट हुआ तो BJP एनडीए को 51.23 परसेंट वोट शेयर मिला यूपी लोकसभा में। वही आपके कास्ट सब के आंसर पे आ रहा हूं। कास्ट तो तब भी था, कास्ट तो अब भी है, लेकिन कास्ट के बीच में एग्जिस्टेंस का मामला फंसा हुआ, क्योंकि अब आरक्षण मुद्दा नहीं है ना, आरक्षण तो मिल चुका है, अब वो लड़ाई अपनी नहीं है। मुझे एक बहुत शोषित और पीड़ित समाज से आने वाले एक दर्शक हैं हमारे, हाजीपुर में मुझे मिले थे। वो जैसे ही मुझे देखा वो आए हमारे पास, बोला भैया मैं आपका फैन हूँ, लेकिन मुझे कुछ कहना है आपके कैमरे पे। मैंने बोला बोलिए। बोला सर बात आरक्षण की तो तब तक है, बाबा साहब के संविधान की तब तक है जब तक हिंदू मेजोरिटी में रहेंगे। जब हिंदू ही नहीं रहेंगे तो जब ये संविधान ही नहीं रहेगा तो हमारा आरक्षण भी समाप्त हो जाएगा। अब आप ये नैरेटिव नहीं है, इस यथार्थ से जब उनके तबके के बीच से ये वॉइस राइज होने लगे, तब आप समझ लीजिए कि वो पुरानी एमवाई समीकरण और इसका समय अब समाप्त हो चुका है। एक नया समीकरण पिछले दस साल से जन्म ले चुका है। उस समीकरण में इंक्लूसिव politics है, कहीं चिराग पासवान का बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का नारा है, उसमें प्लस modi जी का ऐड है, प्लस नीतीश कुमार जी के प्रति कितनी भी anti-incumbency हो, पर उनका तो वोट शेयर कहीं नहीं जा रहा है।
हुँ।
महिलाओं का उनके प्रति देखिए दो एम कार्ड, एक और बता दूं जाने से पहले, दो एम कार्ड इस देश में चल रहे हैं, एक मुस्लिम एम कार्ड और एक महिला एम कार्ड।
ट्रू।
महिलाओं के का जो वोट शेयर है इस बार फिर से चौंकाएगा। डेटा ये कहता है कि 2014 में 6% मुसलमान वोट, एम, महिला वोट बढ़े थे, 2019 में 10% और इस बार जो थर्ड फेज तक मेरे पास डेटा है वो 12% है सर। पुरुषों ने कम वोटिंग की है लेकिन महिला गए हैं, और महिलाओं के पास बहुत सारे कारण है। आप उनसे कभी मिलिए धरातल पर, वो आपको देवता बता देगी modi जी के आगे, modi जी को, वो इसलिए क्योंकि उनके पास बहुत अधिक कारण है। महिलाओं के सम्मान की जब बात आती है महिला एम कार्ड के, और बिहार में ये फैक्टर डबल हो जाता है क्योंकि नीतीश का भी फेवरेट कार्ड महिला कार्ड ही है। इस वजह से ये थोड़ा मुझे डिफिकल्ट लगता है कि इस चुनाव में कम से कम congress और महागठबंधन आ रही है। आ, मैं कॉन्ग्रेचुलेट कर सकता हूं 2029 के लिए, इससे ज्यादा कुछ बधाई संदेश में नहीं दे सकता।
लेकिन अभिषेक जी आपने बोला 2 कार्ड हैं, 2 एम, एक एम तो समझा दिया आपने, दूसरा एम जो है हमने जितने भी सोशल मीडिया के ऊपर वीडियोज़ देखी हैं, देखिए आपको मालूम है कि मैं भारत में नहीं नहीं रहता हूँ, बाहर रहता हूँ।
जी।
तो जब मैं ये सारा कुछ देखता हूँ मैं, तो वहाँ पर आपको हर एक सोशल मीडिया में जो दूसरा एम है, उसी की लाइनें लगी हुई दिखती हैं आपको। आपको लगता है कि उनका जो वोट परसेंटेज है वो भी बढ़ा है इस बार ब बशर्ते हिंदुओं के?
नहीं, नहीं लगता, उस वो वास्तविकता है ही नहीं। देखिए ये तो सोशल मीडिया पे चलाई जाती है। अ, जिस प्रकार से होली बीत गई थी ठीक इलेक्शन के पहले, बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि ईद भी बीत गई थी इलेक्शन के पहले, और मुसलमान भी बहुत बड़ा वर्किंग क्लास है, खास करके बिहार और यूपी में। इनका पलायन का क्षेत्र आप तमिलनाडु जाएंगे, बेंगलुरु में होता है, हैदराबाद में होता है। ये क्या करेंगे, इनको भी अपना जीवन यापन देखना है। चलो कुछ दिन के लिए रोक पे लिया, कितने तक, दिन तक रोक सकते हैं? एक दिन, सात दिन, आठ दिन, दस दिन, सेकेंड फेज, थर्ड फेज।
उससे अधिक तो ये रुक ही नहीं सकते। एग्जिस्टेंस की बात है। ये जो आपने देखा संबल में जो हुआ कि जो फर्जी वोट डालने वाली बात या मुसलमान महिलाओं की बुरके की हद से ज्यादा चेकिंग हो रही है, वो होगी क्योंकि योगी इस बात को जानते हैं कि फेक वोटिंग किस प्रकार से लोग कराते हैं। इसी वजह से आप कहते हैं, एक मिनट में ये नैरेटिव तोड़ देता हूं सर, रामपुर में तो 77% मुसलमान है, आ, मतलब 60% है। किशनगंज में 77% मुसलमान है बिहार के। किशनगंज में 8% मतदान क्यों कम हुआ?
हम्म।
रामपुर में क्यों कम हुआ? है
देखिए, वो तो बड़ा सिंपल सिंपल रीजन है कि जो सारे लोग हैं वो बाहर काम करते हैं, तो उसका जो परसेंटेज कम होने का रीजन भी यही है कि दे आर नॉट देयर. पहले वहां पर वोटिंग ज्यादा होती थी क्योंकि वहां पे फर्जी वोटिंग भी पड़ती थी। इस बार गवर्नमेंट थोड़ी सी स्ट्रिक्ट है, उन्हें मालूम है क्या कुछ होगा। अरे भाई, मैं China में रहता हूँ, China में जो आर्टिफिशियल उंगली जो आपने देखा होगा कि लोग डाल रहे हैं कि जहां पर निशान लगा है वो उंगलियां China से बन के जाती हैं, और जो फैक्ट्री बनाती है, मैं उसको मिलके भी आया था, ही वाज सरप्राइज कि इतनी उंगलियों की, करोड़ों की उंगलियों की डिमांड है भारत से। वो कहता है पिछले छह महीने से चल रहा है ये काम।
नहीं, ऑब्वियस सी बात है। देखिए, ये सारी चीजें हो रही हैं और इसी वजह से सतर्क भी है। यूपी हो, बिहार हो, इन सब चीजों को लेकर के बहुत चेकिंग हाई लेवल पे हो रही है। मेरा ये मानना है कि एक परसेंट अगर ट्राई किया भी मुश्किल है। वैसे इस बार तो यूपी में ना हुआ है, तभी मैनपुरी में आपने देखा कि शाम के तीन बजे के बाद ही समाजवादी पार्टी के समर्थक जिस प्रकार से हताश और निराश और सर, सरकार पे जिस प्रकार के आ, सरकार को लेकर के जिस प्रकार की बातें कर रहे थे, तो ये ऑब्वियस सा कारण भी था। देखिए, एक लाख बाईस हजार के मार्जिन से मुलायम सिंह यादव अपने अंतिम चरण में थे तो जीत रहे थे। इस बार ये मार्जिन कहां से पाटेंगे?
नहीं लेकर सकते।
इस बार तो बहुजन समाजवादी पार्टी है भी नहीं उनके साथ में, जिसका वहां पर एक लाख अस्सी हजार वोट मैं बता दूं जाटव समाज का है, जो कि कंप्लीट मायावती का था, वो भी नहीं है इस बार साथ।
हम्म।
Mainpuri is tough battle, Kannauj is very very tough battle for Akhilesh Yadav.
हम्म, हम्म, हम्म।
उनको लगता है कि अगर वो सुब्रत पाठक को सिर्फ पिछली बार एक परसेंट का मार्जिन था तो हरा देंगे, वो ये भूल रहे हैं कि पिछली बार कन्नौज में तो दो लाख के आसपास मतदाता है मायावती के, वो मतदाता उनके साथ नहीं है। इसका असर होता है।
हम्म।
रिजल्ट मुझे नहीं लगता कि 2014 से बहुत अलग आने वाला है 2024 में उत्तर प्रदेश के संदर्भ।
ओके। अच्छा, मुझे आखिरी क्वेश्चन है। अभी आप देखते हैं कि अगले जो चार फेजेस हैं, आपकी जो ground report है, साउथ है, नॉर्थ ईस्ट का हमें मालूम है कि BJP की काफी धाक है वहां पर, नॉर्थ में भी जो हिंदी बेल्ट है उसमें BJP की धाक है, लेकिन आप मिडिल में, साउथ में, ईस्ट में, वेस्ट में कैसे देखते हैं अ, अगले चार फेजेस में performance of BJP? Ground reality चाहिए।
देखिए बंगाल में तो अब वो सीट पे मुकाबले होने हैं, वोटिंग होनी है जहां पर BJP के लिए सबसे फेवरेबल जगह है। एक बार वो वोटिंग हो जाए तभी हम आंकड़े भी निकाल के लेके आ पाएंगे और या फिर वहां के जो हमारे ग्राउंड स्टाफ हैं उनसे बात करने के बाद। लेकिन एक बात अभी तक तीन चरण में इतना अवश्य है कि BJP मिनिमम 180 के आसपास ऑलरेडी मुझे दिख रही है और अभी चार चरण के चुनाव बाकी हैं, तो BJP का ये एनडीए का ये, तो ये कहां जा रहा है आप समझ लीजिए कि तीन चरण में अगर ये है और अब फेवरेबल सीट्स आने वाली हैं तो ये चुनाव कहां जा रहा है, एक अंदाजा दर्शक मोटा मोटी अवश्य लगा सकते हैं। एक तारीख को तो हम भी एग्जिट पोल देंगे ही।
अच्छा अभिषेक जी, एक जाते जाते एक क्वेश्चन और, आ, modi जी ने एक और डंडा घुमा दिया, जो पानी ऑलरेडी मिट्टी में भरा हुआ था उसमें डंडा घुमा दिया कि फॉरेन इंटरफेरेंस भारत में डायरेक्टली इनडायरेक्टली हो रही है। मैं इसलिए बोल सकता हूं क्योंकि चीन का बहुत बड़ा हाथ है इस इंटरफेरेंस के साथ। हमारे मीडिया वाले पकड़े भी गए थे नोट लेकर, चाइनीज कंपनीज भी पकड़ी गई थी जो यहां से पैसे लेकर सारे मीडिया वालों को, ऑपोजिशन को पैसे दे रही थी। आपको लगता है कि अगले 20 दिनों में ये इंटरफेरेंस और बढ़ने वाली है, क्योंकि बौखलाहट दुनिया भर में दिखाई दे रही है modi जी की जीत को लेकर?
वो तो ऑब्वियस सी बात है, आप केजरीवाल के जमानत को लेकर भी जो बातें सामने आ रही वो तो ऑब्वियस सी बात है। देखिए modi चाहिए लेकिन कमजोर modi चाहिए। यूएस को modi चाहिए, modi से ऑब्जेक्शन नहीं है और उनको rahul gandhi नहीं भी चाहिए, लेकिन कमजोर modi चाहिए, ताकतवर modi नहीं चाहिए।
कमजोर।
वो 303 वाला, 340 वाला इस प्रकार का modi नहीं चाहिए। 250 पे अटका रहा है ताकि वो बार्गेन पावर न जाए। अब प्रॉब्लम ये है कि बहुत सारे नेशन modi से बार्गेन नहीं कर पा रहे because Modi is very very hard bargainer. वो बहुत हार्ड बार्गेनर है, पक्का, जिसको कहते हैं ना गुजराती व्यापारी होना, उस टाइप का थॉट प्रोसेस है इनका। सो ये एक प्रॉब्लम है और वो नैरेटिव खेल चलता रहेगा, दोनों तरफ से चलता रहेगा। किंतु एक चीज बदल जो गई 2014 और अब में, वो है सोशल मीडिया पर ऐसे इन्फ्लुएंसर का आना जो कि BJP से नहीं है, ना BJP आईटी सेल से है, लेकिन वो जो प्रोग्राम्स लेकर के आते हैं, जो एक्सपोज करते हैं, वो नैरेटिव नहीं चल पाता। उदाहरण देता हूं, जैसे किसान आंदोलन शुरू ही हुआ था कि 10 दिन के अंदर सारी बातें बाहर निकाल करके मीडिया में कह दी गई। योगेंद्र यादव को स्वयं आके कहना पड़ा कि भाई हम तो पिच तैयार कर सकते हैं, चुनाव तो आप ही को जीतना है, बैटिंग तो आप ही को करनी है। So my whole point is that के सामने से आप जैसे नैरेटिव तैयार करते हैं, इसके पहले modi या BJP कुछ करे उससे पहले सोशल मीडिया उसको क्रैकडाउन करके उसको एक्सपोज कर देता है, तो वो चल ही नहीं पाता। इस प्रॉब्लम का नियर बाई विपक्ष के पास कोई सॉल्यूशन नहीं है। वो सोशल मीडिया पर इन्फ्लुएंसर्स की भीड़ तो तैयार कर सकते हैं, लेकिन वो नैरेटिव वो कैरी आउट कैसे कर पाएंगे, क्योंकि उस नैरेटिव को तो तोड़ दे रहा है बीच में कोई। इस वजह से ये नहीं हो पा रहा है। सोरस प्रयास में बहुत है लेकिन वो हो नहीं पाएगा।
हो नहीं पाएगा। बिल्कुल सही है। चलिए आपका जो आंकड़ा है हमने देख लिया 350-400 के बीच में जाकर कहीं रुकता है आपकी ग्राउंड रियलिटी। 1 तारीख के बाद ज़रूर करेंगे और बीच में भी कोई बड़ी न्यूज़ आएगी। अच्छा, एक और चीज़ थी जैसे सुप्रीम कोर्ट ने अभी बोल दिया एक और चीज़ केजरीवाल के लिए कि इसकी जो लीगल फीस है, ये भी ग सेंटर को बोल दिया कि आप पे कीजिए, हाई कोर्ट के चार्जेज़ हो या सुप्रीम कोर्ट के जो चार्जेज़ हैं और इसमें कोई ईगो का मैटर लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको लगता नहीं है कि कुछ ना कुछ तो खेल हुआ है कि ऐसी जजमेंट्स आना, वो भी एक अप एक अपराधी के लिए, क्या कल को हमारे साथ भी ऐसे ही होगा? अगर हमारा कोई केस सुप्रीम कोर्ट में इतनी धांधली के पास जाएगा?
नहीं, मैंने तो कल शो में ही रात को अपने शो में बोल दिया था कि ये आर्टिकल 14 का क्लियर वायलेशन है और यहाँ पर साफ-साफ सुप्रीम कोर्ट ने एक नई लाइन ड्रॉ की है कि सब लोग इस देश में बराबर नहीं है। एक लाइन में इसका यही आंसर है।
हुँ। चलिए sir, thank you so much.
article article ji.
आज जैसे आपने क्लियरली ब बताया है, मज़ा आ गया। This was my first show with you and hope to have the this kind of shows again and again. I like it. जो मज़े की बात मुझे आप आपके साथ शो करके लगी है, इतनी ग्राउंड रियलिटी की आपके पास पकड़ है, या तो टीम आपके पास ज़बरदस्त है और आपका खुद का भी मैंने देखा है आपके शोज़ कई बार कि आप जैसे घूमते हैं, वो पकड़ दिखती है आपकी आवाज़ में और आपकी एनालिसिस के अंदर। सो I am मैं तो शुरू से कायल था, तो आज मौका मिला है तो thank you so much for joining today and see you soon. जय हिंद एंड जय श्री राम।
Thank you thank you Sumit ji, कभी बैठ के साथ में कॉफी जरूर पियेंगे। धन्यवाद, जय श्री राम।
अरे डेफिनिटली।
Hi there. If you liked the video, please don't forget to smash the like button, subscribe to our channel, and activate the bell icon so that you receive all notifications whenever we upload a new video. Thanks for watching.